जय हिंद, नमस्कार साथियों। आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं कि BSF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL जो 323 पोस्टों पर वैकेंसी निकल के आई हुई थी, जिसमें सबसे पहले फिजिकल हुआ, उसके बाद रिटन एग्जाम इसका हो चुका है, लेकिन इसका आंसर की कब तक आएगा ये सब आज मैं आप सबको इस वीडियो में बताऊंगा। और साथ ही आपको बताने वाले हैं कि इसका कट ऑफ कितना जाएगा। आप सभी जनरल से हैं या फिर ओबीसी से हैं या फिर एससी से हैं या फिर एसटी से हैं, आप सभी को मैं बताऊंगा कि आप सभी का कट ऑफ कितना जा सकता है, आपने कितना सही किया जिससे आप सबका सिलेक्शन हो जाए अब की बार BSF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL में। ठीक है, सबसे पहले हम इस वीडियो में बात कर लेते हैं कि आपका जो रिटन एग्जाम हुआ था उसका जो कट ऑफ जा सकता है वो आप सभी का यहाँ पे पचास जा सकता है, पचपन जा सकता है और साठ भी रह सकता है। ऐसा क्यों मैं बोल रहा हूँ, आज के इस वीडियो में आपको मैं विस्तार समझा दूंगा। सबसे पहले तो मैं इस वीडियो में बात करना चाहता हूँ कि आप सभी का जो एग्ज़ाम हुआ था वो टीसीएस कंपनी करवाई हुई थी। किसने कराई थी? टीसीएस कंपनी ने एग्ज़ाम आपकी कराई थी। तो जब टीसीएस एग्जाम कराती है तो मैं आपको पहले ही बता दिया था कि यहाँ पर सीआरपीएफ HEAD CONSTABLE MINISTERIAL और एएसआई स्टेनो का जो चौदह सौ अट्ठावन पोस्टों पर वैकेंसी निकल के आई हुई थी, उसका जब टीसीएस एग्जाम कराई थी तो मैंने आपको बताया था कि टीसीएस जो एग्जाम लेता है वो थोड़ा हार्ड आता है। ठीक है, एसएससी से थोड़ा हार्ड रहता है, लेकिन अगर आप सभी तैयारी करेंगे तभी इस एग्जाम को क्वालिफाई कर पाएंगे। तो उसी प्रकार से BSF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL में भी हुआ था, लेकिन तो भी सीआरपीएफ से कुछ तो यहाँ पे ईजी पेपर आया था, लेकिन हार्ड था। ठीक है, पेपर जो था वो हार्ड था, लेकिन काफ़ी सारे बच्चे जो अच्छे लेवल तैयारी कर रहे होंगे वो सारे बच्चे यहाँ पे एग्जाम में क्वालिफाई कर जाएंगे। और जब यहाँ पे पेपर हार्ड है तो आपका कट ऑफ भी यहाँ पे कम जाने के पूरे पूरे चांसेस हैं। अगर आप सभी यहाँ पर साठ प्लस या फिर ओबीसी हैं तो अगर आप सभी अड़सठ प्लस, सॉरी दोस्तों सत्तावन प्लस, या फिर आप सभी एस सी एस टी हैं और पचपन प्लस है तो भी आप सभी का यहाँ पे टाइपिंग के लिए आप सभी को बुलाया जा सकता है। ठीक है, आप सभी को टाइपिंग के लिए बुलाया जा सकता है। उसमें रीज़न ये है कि अभी टाइपिंग में बच्चे बाहर होने वाले हैं, तो उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे बच्चों को ज़्यादा बुलाया जाएगा। वैकेंसी जितनी है उसके ज़्यादा ही बच्चे बुलाए जाएंगे। बात करें यहाँ पे तो करीब दस गुना बच्चे बुलाए जा सकते हैं वैकेंसी के। ठीक है, क्योंकि अभी यहाँ पे टाइपिंग होना बाकी है, जो कि तीस वर्ड पर मिनट आपका यहाँ पे इंग्लिश में टाइपिंग होगा और पैंतीस वर्ड पर मिनट आपको यहाँ पे होने वाला है टाइपिंग आप सभी का। ठीक है, तो आप सभी का एक इंग्लिश में होगा, एक हिंदी में होगा, तो दोनों में से आपको एक टाइपिंग यहाँ पे करना बिल्कुल कंपलसरी है, एक टाइपिंग आपको करना ही पड़ेगा। अब बात रही यहाँ पे आंसर की कि आंसर की कब आएगा, तो देखिए मेरे दोस्त, यहाँ पर आप सभी का जो एग्जाम था वो सत्रह और अट्ठारह जून को एग्जाम हुआ। ठीक है, आंसर की जो होता है वो पाँच दिन के अंदर आ जाना चाहिए। और अभी यहाँ पे अट्ठारह जून को जब एग्जाम हुआ तो यहाँ पे अट्ठारह पाँच देखते हैं तो यहाँ पर होता है तेईस तारीख।
तो अभी आज है बाईस तारीख और आंसर की जो है आपका वो कल आने की पूरी पूरी संभावना है। यदि आपका आंसर की कल नहीं जारी होता तो आप सभी का फाइनली आंसर की जो है वो पच्चीस तारीख को फिर आएगा, ठीक है, अगर कल जारी नहीं होता तो। लेकिन जहाँ तक चांसेस ये बढ़ रहे हैं कि टीसीएस जो होती है वो आंसर की जल्दी जारी करती है, तो इसीलिए पाँच दिन मैक्सिमम लगता है, उससे अंदर ही आप सभी का आंसर की जारी हो जाता है। तो कल आपका आंसर की यहाँ पे आने की पूरी पूरी संभावना है। बात करें यहाँ पे आप सभी की कट ऑफ, कट ऑफ मैंने आपको बता दिया। अगर आप सभी जनरल ओबीसी, जनरल ईडब्ल्यूएस से हैं तो आप सभी का यहाँ पे अगर साठ प्लस बन रहा है तो आप सभी यहाँ पे टाइपिंग की तैयारी स्टार्ट कर ही दीजिए। अगर यदि अदरवाइज अगर आपका यहाँ पे पचास प्लस भी है तो भी आप सभी यहाँ पर टाइपिंग की तैयारी शुरू कर सकते हैं, क्योंकि टाइपिंग में बच्चों को ज़्यादा बुलाया जाएगा, ठीक है, क्योंकि टाइपिंग यहाँ पे हार्ड होगा और काफ़ी बच्चे टाइपिंग में भी बाहर हो जाएंगे। तो पेपर आपका ईजी टू मॉडरेट लेवल का था, ना हम इजी बोल सकते हैं ना ज़्यादा हार्ड बोल सकते हैं। तो इसलिए अगर आप सभी एग्जाम दिए होंगे आपको पता होगा कि पेपर किस लेवल का था, आपकी तैयारी किस लेवल की थी, उसी लेवल का आपका पेपर गया था, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर देना। फिलहाल कल आपका आंसर की आ जाएगा, जैसे भी आप सभी का आंसर की आएगा तो आपको इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से जानकारी दी जाएगी। और आप सभी अगर अभी तक टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया है, फटाफट जाकर टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। जैसे आप सबका यहाँ पर आंसर की जारी होता है तो लिंक आप सबको टेलीग्राम ग्रुप पर प्रोवाइड करा दी जाएगी मनीष भाई यूट्यूब चैनल द्वारा, ठीक है। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में सीधे कट ऑफ के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।